Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे छोले कुलचे के साथ खाए जाने वाले छोले। तो बहुत ही स्पेशल छोले होते हैं ये, दिल्ली वाला फ्लेवर मैं लेकर आई हूँ। दिल्ली की चाट आपको पता ही होगा कि कितनी फेमस होती है, तो प्रॉपर दिल्ली वाला टेस्ट मिलेगा आपको इस चाट में। और इसे बनाना बहुत सरल है और घर में जितने मसाले होते हैं ना, सिर्फ उसी से ये बन जाएगी। झटपट रेसिपी है ये और इसे बनाने के लिए ना एक बूंद तेल का इस्तेमाल नहीं होगा। तो आप इसे बनाइए, खाइए। और वीडियो बहुत छोटा ही बनाया है मैंने, तो इसे पूरा ज़रूर देखिए। और अगर आपको chaat khana pasand है तो इसे एक बार ज़रूर बनाना। तो चलिए शुरू करें। दिल्ली स्टाइल छोले बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैं आपका एक डाउट क्लियर कर दूँ कि कहते तो लोग छोले हैं, लेकिन छोले नहीं होते हैं, वाइट वाले मटर होते हैं। तो जो वाइट वाली ड्राइड मटर आती है ना राशन शॉप पे, ये वो मटर है। तो मैंने 250 ग्राम मटर को ना अच्छे से ओवरनाइट सोक करके रखा था। अभी मैं इसे उबाल रही हूँ नमक और हल्की सी हल्दी डालकर। जब आप ये मटर उबाल रहे हैं तो हाई फ्लेम पर चार सीटियाँ लगानी है आपको। और चार सीटी लगाने के बाद आपको इस तरीके से चेक करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो पानी ज़्यादा बिल्कुल ना डालें इसमें, क्योंकि ये पानी हमें चाट बनाने में इस्तेमाल करना है। ऐसा नहीं करना है कि पानी ज़्यादा है तो हमने निकाल दिया, क्योंकि फ्लेवर है मटर का पानी में, तो पानी ज़्यादा ना डालें, इतना ही डालें जिसमें कि मटर अच्छे से गल जाए। चार से पाँच सीटी लगा ले पहले और उसके बाद ढक्कन खोलकर ना चेक करें। अगर आपको लग रहा है कि एकदम परफेक्ट है तो सही है, और अगर आपको कच्ची लग रही है तो एक से दो सीटी और लगा ले, लेकिन एक साथ ज़्यादा सीटी बिल्कुल ना लगाए, क्योंकि उससे क्या होगा ना कि ये ज़्यादा मैशी हो जाएगी, हलवा टाइप बन जाएगी, वो हमें नहीं चाहिए। हमें यहाँ पर जैसे आपने देखा होगा कि छोले वाली जो चाट होती है एकदम खिली खिली उनकी मटर होती है, हमें इसको उस तरीके से उबालना है। तो शुरुआत में आप चार से पाँच सीटी लगाएं और फिर खोल के चेक करें। अगर आपको लग रहा है कि कच्ची है तो एक सीटी और लगा लें। मटर को उबालने के लिए मैंने पाँच सीटी लगाई है हाई फ्लेम पर। और कई बार आपने देखा होगा कि जब हम ये मटर उबालते हैं ना तो इनका छिलका ऊपर आने लगता है। तो अगर आप इन्हें प्रॉपर तरीके से उबालेंगे तो छिलका बिल्कुल भी ऊपर नहीं आएगा। पाँच सीटी लगाने के बाद प्रेशर निकाल दें और अच्छे से ना चम्मच से इस तरीके से दो तीन बार चला लें। ना तो ये ज़्यादा घुटी हुई हैं और ना ही ये अलग-अलग हैं, बिल्कुल बढ़िया है जैसा हमें चाहिए। उसके बाद मैंने दो इंच अदरक के टुकड़े का इस्तेमाल किया है, बिल्कुल लंबा लंबा जूलियंस में कट करके, और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट के लिया है मैंने। तीन हरी मिर्चें ली हैं बिल्कुल बारीक काट के, इसी में डालते रहे यहीं पे। सिंपल सी रेसिपी है लेकिन बहुत टेस्टी ये चाट बनने वाली है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। तो वन टेबल स्पून आपको इसमें आमचूर पाउडर डालना है और थ्री टेबल स्पून आपको इसमें डालना है chaat masala, उसी से स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो थ्री टेबल स्पून याद रखिएगा, तभी आपकी चाट बहुत बढ़िया बनेगी। One tablespoon dry mango powder और थ्री टेबल स्पून chaat masala.
और इमली का पानी डालेंगे। इमली को पानी में भिगो के रख लें थोड़ी देर और उसका जो पानी होता है ना वो इसमें डालें, तभी ये चाट बिल्कुल बाज़ार जैसी बनेगी। अगर आपको chaat masala कम चाहिए तो आप मसालों का टेस्ट इसमें अपने हिसाब से कम भी कर सकते हैं, लेकिन अगर बिल्कुल बाज़ार वाला टेस्ट चाहिए तो क्वांटिटी ऐसी डालनी होगी। लेकिन मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, अगर आपको मसाले हल्के पसंद है तो हल्के मसाले डाल सकते हैं, लेकिन मसाले यही जाएंगे, इससे ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल इसमें नहीं होता। उसके बाद काला नमक डाला है मैंने और लाल मिर्ची का पाउडर भी डाला है और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा भी डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर ये चाट बन के हो गई है तैयार। इसके अलावा इसमें नींबू का रस डाला जाता है, हरा धनिया डाला जाता है और प्याज डाली जाती है, लेकिन ये तीनों चीज़ें उस टाइम पर डालनी है जब जब आप इसे खा रहे हैं। हरा धनिया तो यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे, तो कर दिया है मैंने, अच्छे से मिक्स कर दिया। लेकिन जब आप खा रहे हैं, सर्व कर रहे हैं, तब आप इसमें नींबू का रस डालें और थोड़ी सी प्याज डालें। तो प्रॉपर वही रेसिपी है जो भैया लोग बनाते हैं, तो आप एक बार ज़रूर बना के देखना इसे, ये तैयार हो गई है। देखो दो तरीके से चाट ये बनाई जाती है। एक तो ये जो मैंने आपको अभी कुकर में दिखा दी है बनाकर, एक तरीका तो ये होता है। दूसरा तरीका ये होता है कि कुछ लोग तवे पे, बड़े से तवे पे इसे बनाते हैं, तो वो कैसे बनाते हैं वो भी मैं आपको बता रही हूँ। हम घर में कढ़ाई में से बना रहे हैं, हल्का सा तेल डालेंगे, ज़्यादा ना डालें, हल्का सा डालें। फिर इसमें ये जो छोले हमने बना के रखे हैं वो डाल देंगे। कुछ लोग ऐसे खाना पसंद करते हैं, लेकिन ये सिंपली जो कुकर में बनी है ना बहुत टेस्टी लगती है, आप बनाकर देखना। ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर फिर भी आप करना चाहते हैं, आपको खाना है ऐसे, तो आप ऐसे बना सकते हैं। हल्का सा तेल डालें, उसमें अपने छोले डाल दें, अच्छे से हाई फ्लेम पर इन्हें दो तीन मिनट के लिए पका लें। तो सेम प्रोसेस रहेगा, सिंपल रेसिपी है, झटपट बन जाएगी, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। लेकिन दिल्ली वाला फ्लेवर आपको मिल जाएगा खाने के लिए। सेम मसालों का इस्तेमाल करें, कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से मसाले कर सकते हैं। कुछ चीज़ आपको पसंद नहीं है तो कम कर लें, कुछ ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा डाल लें। उसके अलावा देखो ऐसे सर्व करते हैं वो लोग, थोड़ा सा जब वो अपने तवे पे भूनते हैं ना, फिर उसके बाद भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा फ्रेश टमाटर डालते हैं, थोड़ा सा अदरक डालते हैं और थोड़ा सा हरा धनिया डालते हैं। वो सेम टाइम तवे पे भून के इस तरीके से प्लेट आउट करके आपको दे देंगे और ऊपर से वो डाल देते हैं नींबू का रस और थोड़ा सा प्याज। तो आप ऐसे बना सकते हैं। लेकिन सिंपली जो मैंने कुकर में बनाई है ना, सेम प्रोसेस से आप खाइएगा, बहुत अच्छी लगती है। ये सब ताम झाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा और आपको मज़ेदार इसे बनाना है तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी इसमें टमाटर की ज़्यादा हो जाती है, अदरक की ज़्यादा हो जाती है। और ये देखिए ऐसे वो आपको सर्व करके देते हैं। तो बिल्कुल ऐसे बनाना है, सिंपल सी रेसिपी है, तो एक बार बनाइए, खाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको दिल्ली वाली चाट कैसी लगी है।